हेलो फ्रेंड्स, मैं हेमलता स्वागत करती हूँ आपका myfoodmines में। आज हम बनाने जा रहे हैं कच्चे चावल का बहुत ही tasty नाश्ता, जो खाने में बहुत ही tasty लगता है और बनाना इसको बहुत इजी है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए बनाते हैं। इस recipe को बनाने के लिए मैंने लिए हैं कच्चे चावल। ये आधा कप कच्चे चावल हैं। ये देखिए इस तरह से आप कोई भी चावल ले सकते हैं जो भी आपके पास घर में हो, और इसे आधे घंटे के लिए भिगो कर रखना है। मैंने पहले से रखे थे। ये देखिए मैंने आधा कप चावल पहले से भिगो कर रखे हुए थे, जो अब बहुत सॉफ्ट हो चुके हैं। ये देखिए इस तरह से बड़े आराम से ये टूट रहे हैं। इस तरह से हमारा चावल हो जाना चाहिए। और अब हमें इन्हें बारीक पीस लेना है। इनका एक स्मूथ बैटर बना के हमें तैयार कर लेना है। जैसे हम सूजी होती है ना, थोड़ा बारीक सूजी, इस तरह का बैटर हमें बना के तैयार कर लेना है। बिल्कुल बारीक नहीं बनाना है, थोड़ा दरदरा रखना है। मतलब कि जैसे सूजी का बैटर बनकर तैयार होता है ना, उस तरह से हमें ये बैटर को रखना है। ये देखिए कितना अच्छे से बैटर बनकर हमारा तैयार हुआ है। अब इसमें डालते हैं थोड़ी सी वेजीज़। तो इसमें मैं डाल रही हूँ शिमला मिर्च, टमाटर, प्याज और ये है गाजर। अब इन सारी वेजीज़ को मैंने डाल दिया है इसमें। और इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा हरा धनिया। हरा धनिया ऑप्शनल है, आपके पास ना हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और इसके बाद हमें इसमें डालने हैं थोड़े से मसाले। मसालों में मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच धनिया पाउडर, वन फोर्थ टीस्पून के करीब गरम मसाला। बाकी अगर आप इसमें हल्दी डालना चाहें तो डाल सकते हैं, मैं इसमें हल्दी नहीं डाल रही हूँ। और अगर आप हल्दी डालना चाहें तो इसमें वन फोर्थ टीस्पून के करीब आप इसमें हल्दी डाल सकते हैं। इसके बाद मैं इसमें डालती हूँ नमक। नमक आपको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है। मैं आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा नमक लिया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डालें। और उसके बाद हम इसमें लाल मिर्च डाल रहे हैं, बहुत ज़रा सी सी, यानी वन फोर्थ से भी कम मैंने इसमें लाल मिर्च डाली है। इसके बाद इसमें थोड़ा सा वन फोर्थ टीस्पून के करीब ही मैंने इसमें डाला है चाट मसाला, थोड़ा टेंगी टेस्ट देने के लिए। और अब इसे करने देना है अच्छी तरह से हमें मिक्स। ये देखिए एक स्मूथ बैटर हमें बना के इसका तैयार करना है। ये देखिए बैटर अभी हमारा थोड़ा गाढ़ा लग रहा है, इसलिए हमें इसमें थोड़ा सा पानी पानी ऐड करना है, और ताकि ये हमारा थोड़ा रनिंग बैटर बनकर तैयार हो। ये देखिए मैंने यहाँ पर बहुत ज़रा सा इसमें पानी डाला है। आप ये मान सकते हैं कि आ, चार से पाँच चम्मच के करीब मैंने इसमें पानी डाला है। और इस तरह का हमें इसमें बैटर चाहिए। ये देखिए इस तरीके से। अब इसे हम अब हमें इसे दस मिनट के लिए ढककर रख देना है रेस्ट पर। ये देखिए फ्रेंड्स दस मिनट हो चुके हैं। हमारा जो बैटर है वो बनकर अच्छे से तैयार हो चुका है। ये देखिए कितने अच्छे से इस तरह से मैं आपको चला के दिखा रही हूँ, कितना रनिंग है, मतलब बहुत ईज़िली ये फैल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी इसे फैलने में। चलिए बनाते हैं।
अब सबसे पहले हमें गैस पर तवा रखना है और तवे को गर्म हो जाए जब हमारा तवा, गैस को कर देना है लो फ्लेम पर और उसको ग्रीस कर देना है और फिर बैटर को थोड़ा हिलाना है, अच्छी तरह से उसको मिक्स करना है और उसके बाद बैटर को हमें तवे पर फैलाना है। आप ज़्यादा बड़े मत बनाइएगा क्योंकि फिर ना टर्न करने में प्रॉब्लम होगी, इसलिए छोटे-छोटे बनाइए, देखने में भी अच्छे लगते हैं और आप ईज़िली इसको बना भी पाएंगे। ये देखिए मैंने बैटर को अच्छे से फैला दिया है और इसको सर्कल की शेप देने के लिए थोड़ा सा मैं इस तरह से अलग से और डाल रही हूँ ताकि हमारी सर्कल की शेप आ जाए। ये नाश्ता खाने में बहुत tasty लगता है, कच्चे चावल से बनता है, हेल्दी भी बहुत होता है। आप इसमें अपने पसंद की कोई भी वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं। ये देखिए मैंने इसको अच्छी तरह से फैला दिया है और अब हमें इसे ना टर्न करना है जब जब ये ना ऊपर से इसका कलर चेंज हो जाए, वरना जब तक आप इसे लो फ्लेम पर सिकने दीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स कलर चेंज हो चुका है और अब मैं इसके किनारों पर घी लगा रही हूँ। आप चाहें तो तेल का यूज़ भी कर सकते हैं। मैंने इसके साइडों पर घी लगाया है, आप इसके ऊपर भी घी लगा सकते हैं। मैं सिर्फ साइडों पर ही लगा रही हूँ और बाकी मैं घी का यूज़ इसमें नहीं करूँगी। ये देखिए इस तरह से कितने अच्छे से ये टर्न हो जाता है, बहुत ईज़िली निकल जाता है। थोड़ा सा साइड से चिपका रह गया था तो मैंने इस तरह से उसको निकाल लिया है। ये देखिए अब ना इसको थोड़ा सा प्रेस करते कर करके हमें इसे अच्छी तरह से सेकना है। पहले ना इसको थोड़ी देर प्रेस कर दीजिए ताकि ये ना नीचे से जो है वो इकसार हो जाए, जो वेजिटेबल है हमारी टमाटर वगैरह वो भी अच्छे से प्रेस हो जाए। ये देखिए कितने अच्छे से ये सिक चुका है। ये एक किनारा कुछ ज़्यादा ही निकल रहा है, इसको हम ना इस तरह से हटा देते हैं यहाँ से ताकि ये बिल्कुल सर्कल की शेप आ जाए और देखने में बहुत ही अच्छा लगे। अब हमें इसे सिकने देना है अच्छी तरह से। ये देखिए इस तरह से इसको डाल दीजिए और फिर ना इस तरह से प्रेस करके देखिए, अगर ये चिपक रहा है तो मतलब ये अभी ढंग से नहीं सिका है, इसलिए इसको थोड़ा सा और सिकने दीजिए। देखिए हमारा जो cheela है वो बनकर हो चुका है एकदम तैयार, बहुत अच्छी तरह से सिक कर ये तैयार हुआ है, कच्चा कहीं से भी नहीं रहा है। इसको आप अगर लो फ्लेम पर सेकेंगे ना तो ये बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहने वाला है, और अगर हाई पर या मीडियम पर सेकेंगे तो ये जल जाएगा बाहर से, पर अंदर से कच्चा रह जाएगा। ये देखिए हमारा जो cheela है बनकर तैयार हो चुका है, इसे हटा लेते हैं यहाँ से और बाकी भी इसी तरह से बना लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स cheela हमारा बनकर तैयार हो चुका है। ये इतने बैटर में चार चीले बनकर तैयार होंगे। ये देखिए खाने में बहुत tasty लगता है। मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ कि कितने अच्छी तरह से ये सिका है, कच्चा कहीं से भी नहीं रहा है। बहुत ही tasty लगता है खाने में। आप इसे सॉस के साथ जैसे भी आप खाना चाहें आप इसे खा सकते हैं, खाने में बहुत tasty लगता है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा Myfoodmines को। ये बन, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, फिर बाय।